हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों को thirty six size bra cut blouse cutting करके दिखाऊँगी अस्तर और फैब्रिक में पूरा स्टेप बाय स्टेप। तो फ्रेंड्स, वीडियो पसंद आने से वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें। तो चलिए शुरू करते हैं किस तरीके से कटिंग करना है bra cut blouse. तो यहाँ से देखिए, मैंने इस तरीके से फैब्रिक को घुमा लेना है। घुमाने के बाद देखिए यहाँ से हम टू फोल्डिंग कर लूँगी। तो यहाँ से मैंने पहले बैक पार्ट काट करूँगी। ब्लाउज में हमेशा पहले बैक पार्ट काट करना होता है। अगर पहले बैक पार्ट काट करने से क्या होता है, फ्रंट पार्ट काटने में बहुत ही आसान हो जाता है। तो यहाँ से देखिए मैंने इस तरीके से टू फोल्डिंग करके पिसा लिया है। यहाँ पर जितना तक आप एक्स्ट्रा फैब्रिक चाहिए उसी के हिसाब से फोल्डिंग करना है और आपका ब्लाउज कितना साइज़ का भी हो उसी के हिसाब से ही लेना है। तो अभी देखिए लंबाई लेना है। लंबाई देखिए आप हमेशा अपने हाइट के अनुसार लेना है। तो यहाँ से देखिए जैसे कि ये ब्लाउज थर्टी सिक्स साइज़ से मैं यहाँ से थर्टीन पॉइंट फाइव इंच तक इसका तैयार रखूँगी और एक्स्ट्रा सिलाई के लिए वन इंच लूँगी। मैं यहाँ से टोटल फोर्टीन पॉइंट फाइव इंच तक इसका लंबाई रखूँगी एक्स्ट्रा वन इंच फैब्रिक के साथ। उसके बाद लेना है शोल्डर। शोल्डर यहाँ से मैं फाइव इंच का शोल्डर रखूँगी, जैसे कि ये थर्टी सिक्स साइज है। और यहाँ से आर्म होल रखूँगी। आर्म होल में यहाँ से फाइव पॉइंट फाइव इंच तक ही रखूँगी और यहाँ से बराबर फाइव इंच मिला दूँगी। उसके बाद लेना है चेस्ट। जैसे कि ये ब्लाउज थर्टी सिक्स साइज है तो थर्टी सिक्स साइज के चट्टा हिस्सा लेना है, जैसे कि चार भाग। तो यहाँ से मैं नाइन इंच रखूँगी। उसके बाद एक्स्ट्रा फैब्रिक आपको कितने इंच तक लेना है आप अपने हिसाब से रख सकते हैं। मैं यहाँ पर देखिए 1.5 इंच तक इसका एक्स्ट्रा फैब्रिक दिया है और कमर में मैंने चेस्ट से वन इंच कम किया है। फिर यहाँ से देखिए वन इंच से तीन इंच ज़्यादा मिलता है तो यहाँ पर आर्म होल का शेप को इस तरीके से मिलाना है। तो जैसे कि ये ब्लाउज में मैं डोरी लगाऊँगी तो यहाँ से मैं टू इंच से दो सूट ज़्यादा लिया है। अगर आप डोरी नहीं लगाना तो यहाँ से टू इंच से दो सूट कम भी ले सकती है और टू इंच भी ले सकती है। और यहाँ से नेक डीप मैंने लिया है टेन पॉइंट फाइव इंच तक इसका नेक डीप लिया है और नेक का चौड़ा है यहाँ से टू पॉइंट फाइव इंच तक यहाँ नेक का चौड़ा लिया है। तो अभी देखिए इसको मैं राउंड नेक में शेप मिलाऊंगी। आपको जैसे नेक डिजाइन पसंद है आप अपने पसंद के हिसाब से यहाँ पर नेक डिजाइन बनाना है।
फिर यहाँ से टैक्स लगाना है, ये टैक्स मैं फाइव इंच तक लगा रही हूँ और उठाना है यहाँ से देखिए 4.5 इंच, 5 इंच, 3.5 इंच इस तरीके से आप उठाकर सिलाई कर सकती है। मैं यहाँ से 4.5 इंच तक उठाकर सिलाई करूँगी और टू फुल में हम हाफ इंच लेकर सिलाई करूँगी। जैसे फुल में यहाँ पर टोटल वन इंच होगा, इस साइड हाफ इंच और इस साइड हाफ इंच, इस तरीके से मिलाकर सिलाई करना है। तो यहाँ पर देखिए बैक पार्ट पूरा पूरी कंप्लीट है। तो अब यहाँ मैं इसको काट लगा लूंगी। काट यहाँ पर देखिए जैसे मैंने यहाँ पर चौक में निशाना दिया है, इसको यहाँ पर अंदर की तरफ से रखकर हम काट कर लूंगी इस तरीके से मिलाकर। तो यहाँ पर देखिए बैक पार्ट कटिंग पूरा पूरी कंप्लीट है। अभी हम फ्रंट पार्ट काट करने के लिए यहाँ पर देखिए फैब्रिक को इस तरीके से लेना है। यहाँ से देखिए मैंने जो काट किया है इसको इस तरीके से लेना है, देखिए इस तरह से घुमाना है। घुमाने के बाद देखिए यहाँ पर इस तरीके से फोल्डिंग करूंगी। ये देखिए यहाँ पर टू फोल्डिंग कर लिया है। तो अभी देखिए जो कटा हुआ बैक पार्ट को इसका ऊपर मैं रखूंगी। तो यहाँ पर देखिए पहले बैक पार्ट काट कर लेने से फ्रंट पार्ट काटने में बहुत ही आसान होता है bra cut blouse में। तो यहाँ से इस तरीके से पिसाना है देखिए, और इस तरीके से देखिए जैसे कि शोल्डर के साइड की तरफ से थोड़ा सा यहाँ पर त्रिशा होगा इस तरीके से। तो अभी हम इसी का हिसाब से यहाँ पर निशाना लगा लूँगी बैक पार्ट के हिसाब से। तो यहाँ पर इस तरीके से बैक पार्ट का निशाना लगा लिया। अभी देखिए फ्रंट साइड का आर्महोल के साइड की तरफ से यहाँ पर हाफ इंच का शेप लगाऊंगी। जैसे शोल्डर में वैसा ही रखना है, शोल्डर में कुछ भी नहीं करना है, सिर्फ यहाँ पर देखिए मिडल में इस तरीके से हाफ इंच का लगभग शेप मिलाना है और यहाँ पर आर्महोल के साइड की तरफ से भी जैसा है वैसा ही रखना है। तो अगर ये हाफ इंच का शेप नहीं लगाने से क्या होगा, आपका ब्लाउज आर्महोल के साइड की तरफ से फ्रंट साइड के तरफ से बहुत ही फुलावा रह जाएगा। तो इस तरीके से करने से थोड़ा फुलावा कम होगा। और यहाँ से फ्रंट एक डीप सेवन इंच तक लूंगी टोटल। और अभी देखिए यहाँ से फाइव पॉइंट फाइव इंच में और एक निशाना लगाऊंगी इस तरीके से। और एक बार देखिए बहुत ध्यान से देखिए यहाँ पर बैक पार्ट से फ्रंट साइड की तरफ से एक्स्ट्रा टू इंच ज़्यादा लूँगी। एक्स्ट्रा टू इंच ज़्यादा नहीं लेने से आपका ब्लाउज फ्रंट साइड की तरफ से बहुत ही छोटा हो जाएगा। और अभी देखिए यहाँ से बास पॉइंट के लिए मेजरमेंट लूँगी। यहाँ पर देखिए इसका बास पॉइंट होगा फाइव इंच और एक्स्ट्रा सिलाई के लिए हाफ इंच लूँगी तो फाइव पॉइंट फाइव इंच इसका बास पॉइंट लूँगी।
तो अभी देखिए यहाँ से हम एक्स्ट्रा हाफ़ इंच ले लूँगी। पहले मैंने फाइव इंच का निशाना दिया है और अभी देखिए और हाफ़ इंच बढ़ा लिया है एक्स्ट्रा सिलाई के लिए। आपका बस पेन जितना इंच तक आता है उसी के हिसाब से लेना है। अभी देखिए कतरी के लिए मेजरमेंट लेना है, जैसे कि ये थर्टी सिक्स size है, थर्टी सिक्स को हम टेन से डिवाइड करूँगी। थर्टी सिक्स को टेन से डिवाइड करने से यहाँ पर देखिए थ्री इंच से छः सूट ज़्यादा मिलता है। तो यहाँ पर देखिए इस तरीके से मैंने डबल ले लूँगी और एक्स्ट्रा सिलाई के लिए वन इंच ले लेना है। और अभी यहाँ से देखिए 4.5 इंच बराबर रखना है। इसमें देखिए 4.5 इंच बराबर होता है और नहीं तो दो सौ तीन सौ ज़्यादा होता है। तो यहाँ पर देखिए कतरी का मेजरमेंट जो भी मिला है हम इसको हाफ कर लूँगी। तो यहाँ पर मैंने हाफ कर लिया। अभी यहाँ से देखिए यहाँ से हम हाफ इंच से थोड़ा सा ज़्यादा उठाया है यहाँ से और इस साइड में मैं हाफ इंच ही रखूँगी और यहाँ से इस तरीके से मिला दूँगी। तो अभी देखिए फ्रंट नेक का शेप लगाना है इस तरीके से। देखिए आप इस शेप को कैसे लगाना है आप अपने पसंद के हिसाब से लगा सकते हैं। थोड़ा सा गुलाई में चाहिए तो थोड़ा अंदर के शेप लगाना है। और यहाँ पर देखिए यहाँ से 2.5 इंच से एक सूट कम मिलता है यहाँ से देखिए, और यहाँ से इसको मिलाना है। जहाँ पर मैंने 5.5 इंच का निशाना दिया है वहाँ पर इस तरीके से मिलाना है। फिर यहाँ से फ्रंट नेक डीप यहाँ से थ्री इंच तक रखूंगी। तो अभी देखिए यहाँ से आर्महोल से कितने इंच तक लेना है ये मैं 5.5 इंच तक ही रखूंगी और इसको थोड़ा सा तिरछा मिलाना है इस तरीके से। तो अभी देखिए कतरे के लिए और एक पार्ट मेजरमेंट लेना है। यहाँ से देखिए मैं फोर इंच तक रखूंगी। अगर आप का Bra कट ज़्यादा हेवी है तो यहाँ से हाफ इंच बढ़ा देना है और यहाँ से हाफ इंच डाउन करूँगी। और यहाँ से देखिए 1.5 इंच से दो सूट कम लेना है, इस तरीके से मिलाना है। तो यहाँ से देखिए जहाँ से मैंने हाफ किया है वहाँ से मिला दिया। तो अभी देखिए यहाँ से कितने इंच तक लेना है, यहाँ से देखिए 3.5 इंच से यहाँ पर दो सूट ज़्यादा मिला है और यहाँ पर सेम तरीके से इस तरीके से मिलाना है। और यहाँ से देखिए टू इंच तक मिलाऊंगी।
तो यहाँ पर फ्रंट पार्ट का कटिंग पूरा पूरी कंप्लीट है। अभी हम यहाँ से स्लीव काट करूँगी। तो स्लीव को देखिए, यहाँ से जहाँ पर लेस लगाया हुआ है वहाँ से हम स्लीव लेना है। तो स्लीव को काट करने के लिए फैब्रिक को हम फोर फुल में पिसा लूँगी इस तरीके से। तो आपका स्लीव का लंबाई जितना इंच है आप अपने हिसाब से ही लेना है। तो यहाँ पर देखिए स्लीव का लंबाई 10.5 इंच है। तो एक्स्ट्रा फैब्रिक देखिए मैं यहाँ पर वन इंच रखूँगी, ऊपर की तरफ से हाफ इंच लूँगी और यहाँ पर नीचे की तरफ से हाफ इंच लूँगी। और यहाँ से आपका स्लिप का राउंड जितना इंच है उसी के हिसाब से लेना है और एक्स्ट्रा फैब्रिक आपको कितने इंच तक लेना है आप अपने हिसाब से ले सकती है। और यहाँ से भी मैंने हाफ इंच का निशाना मिलाऊंगी इस तरीके से। ऊपर की तरफ से हाफ इंच लिया और इस तरह साइड से हाफ इंच लिया। तो यहाँ पर एक्स्ट्रा फैब्रिक में 1.5 इंच तक लिया है और यहाँ से मैंने सेवन इंच लिया है। सेवन इंच लेने के बाद यहाँ से इस तरीके से हम मिलाऊंगी देखिए। तो चलिए अभी हम इसको काट कर लूँगी। चाहे तो आप आर्म होल का मेजरमेंट को लेकर भी यहाँ पर काट कर सकते हैं। बैक पार्ट का आर्म होल का मेजरमेंट ले लेना है, उसी से यहाँ पर मिलाकर काट करना है। ये देखिए स्लीव कटिंग पूरा पूरी कंप्लीट है। अभी यहाँ से मैं युग पट्टी काट करूँगी। तो युग पट्टी को काट करने के लिए हमें बैक पार्ट का ज़रूरत होगा, क्योंकि बैक पार्ट में कमर का चौड़ा जितना इंच आता है उसी के हिसाब से लेना है। तो अभी देखिए यहाँ से पहले हम यहाँ से सिक्स इंच का मेजरमेंट ले लूँगी। तो यहाँ पर मैंने एक्स्ट्रा फ्रंट साइड के योक पट्टी के लिए एक्स्ट्रा पट्टी काट नहीं करूँगी, इसलिए मैंने यहाँ पर एक ही साइड में काट कर लूँगी। अगर आपके पास ज़्यादा फैब्रिक होने से इस तरीके से एक साथ काट कर सकती हो, अगर कम होने से कम लेकर काट कीजिएगा। तो उस टाइम पे आपको क्या करना होगा, आपका फ्रंट साइड का कमर के लिए जो बेल काट के रहे उसी का पट्टी काट करना होगा। तो यहाँ पर मैंने एक ही साथ काट कर लिया। यहाँ से देखिए इस तरीके से मैं यहाँ से सिक्स इंच लूँगी और यहाँ से फाइव इंच और इस साइड की तरफ से 5.5 इंच लूँगी और यहाँ से ऐसे मिलाकर काट करना है। ये देखिए यू पट्टी में एक्स्ट्रा ज़्यादा फैब्रिक होने से हम लोग यहाँ पर काट भी कर सकती हो। अगर कम काट करने से इसके लिए अलग से बेल काट करना होगा। तो अगर आपके पास ज़्यादा फैब्रिक होने से इस तरीके से एक ही काट करने से भी होता है। तो यहाँ पर सभी पार्टों को कटिंग कर लिया है। अभी मैं यहाँ से काट करूँगी डोरी। तो डोरी के लिए मैंने इस तरीके से वन इंच का लगभग यहाँ पर काट करूँगी।
उसके बाद काट करूँगी यहाँ पर अस्तर पे। तो अस्तर पे काट करना बहुत ही इजी है क्योंकि मैंने पहले फैब्रिक में काट कर लिया है मेजरमेंट लेकर। तो अभी जो काटा हुआ फैब्रिक को इसके ऊपर में रखकर काट कर लूँगी। यहाँ पर देखिए बहुत आसान है इसको काट करना। तो अभी देखिए यहाँ से हम फ्रंट साइड का आर्म होल का पार्ट काट करूँगी। तो bra cut blouse में मेन चीज़ क्या होता है, आप सही तरीके से इसके मेजरमेंट लेकर ब्लाउज को काट करने से सिलाई में भी कोई दिक्कत नहीं होता है। और, और एक बात है, यहाँ पर फिनिशिंग भी देखना होता है। फिनिशिंग तो हर जगह में देखना होता है, हर सिलाई में। अगर फिनिशिंग अच्छा नहीं आएगा तो यहाँ पर देखने में भी अच्छा नहीं लगेगा और पहनने के बाद भी अच्छा नहीं लगता है। तो ज़रूरी क्या है, फिनिशिंग भी ध्यान में देना पड़ता है। फिनिशिंग तो अपनी तरफ से कोशिश करना पड़ता है किस तरीके से यहाँ पर फिनिशिंग करने से फिनिशिंग होगा। तो फिनिशिंग आप अपने से कोशिश कीजिए। तो सिलाई में सबका साइज़ तो अलग-अलग ही होता है, लेकिन इसमें देखिए सबका साइज़ तो अलग-अलग ही होता है, वो तो सबको पता है, लेकिन इसमें आप भी थोड़ा आइडिया लगाना होता है। तो अगर आप इसमें देखिए आइडिया लगाकर कटिंग करने से और भी अच्छा आपका फिनिशिंग आएगा ब्लाउज में। तो यहाँ से मैं स्लीव काट करूँगी।
तो यहाँ से मैं कमर पट्टी काट करूँगी। यहाँ पर देखिए कमर पट्टी को इस तरीके से दो काट करूँगी, फिर इसको हम जॉइन देकर सिलाई करूँगी। तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए कटिंग पूरा पूरी कंप्लीट है। तो इसके स्टिचिंग का वीडियो मैं अगला वीडियो में कर दूंगी, क्योंकि कटिंग स्टिचिंग एक ही साथ करने से वीडियो बहुत ही लंबा होता है, तो इसलिए देखने वाले को भी बहुत ही बोरिंग लगता है। तो इसलिए मैंने यहाँ पर अलग अलग से कटिंग और स्टिचिंग का वीडियो बनाऊंगी। तो पहले मैंने कटिंग का वीडियो अपलोड कर दूंगी, उसके बाद ही सिलाई का वीडियो अपलोड करूंगी। तो फ्रेंड्स वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें। चैनल को अभी भी सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को क्लिक कीजिए ताकि मेरे हर आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचने के लिए। तो यहाँ पर देखिए मैंने इस तरीके से thirty six size bra cut blouse cutting किया है। तो आप लोग वीडियो को फुल वॉच कीजिए तो भी वीडियो समझ में आएगा, स्किप मत कीजिएगा। Thank you.